दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं साउथ इंडस्ट्री के एक जाने माने एक्टर सुमन सर की, जिनको आपने रजनीकांत सर की मूवी शिवाजी the boss में मेन Villain के तौर पर देखा होगा। इसके अलावा इन्होंने और भी बहुत सारी फिल्मों में Villain और सपोर्टिंग कैरेक्टर्स निभाए हैं। अगर आप इन्हें सिर्फ एक Villain के तौर पर ही जानते हैं तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि सुमन सर 80 के दशक के तमिल और तेलुगु इंडस्ट्री के एक लीडिंग Hero थे। उस दौरान एक से बढ़कर एक बेहतरीन फिल्में सुमन सर के खाते में दर्ज थीं। इतना ही नहीं, इन्होंने बहुत सारे मैथोलॉजिकल कैरेक्टर्स भी निभाए हैं। इन्होंने फिल्मी पर्दे पर भगवान राम, शिव जी और वेंकटेश्वर जैसे भगवानों का रोल निभाया है। ये पिछले चार दशकों से साउथ की चारों इंडस्ट्रीज में एक्टिव हैं, जहां मेनली तमिल और तेलुगु में इनका डोमिनेंस रहा। साल उन्नीस सौ तिरानवे में सुमन सर की एक फिल्म आई थी bava bavamaridi. दोस्तों, ये एक तेलुगु भाषा की ड्रामा फिल्म थी। रिलीज के साथ ही फिल्म को ज़बरदस्त ओपनिंग मिली और 500 से अधिक दिनों तक फिल्म का थिएटर्स पर डोमिनेंस रहा। फिल्म ह्यूज ब्लॉकबस्टर रही और उस साल नंदमुरी बालाकृष्णा, चिरंजीवी और नागार्जुना जैसे एक्टर्स को मात देते हुए इन्होंने बेस्ट एक्टर का नंदी अवार्ड अपने नाम किया। यहाँ मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि नंदी अवार्ड तेलुगु इंडस्ट्री का सबसे प्रीसियस और वैल्यूएबल अवार्ड है। खैर, सुमन सर की इस फिल्म को उस समय कई भाषाओं में बनाया गया। फिल्म को तमिल में पंडिता थुराई के नाम से बनाया गया, जिसके Hero प्रभु गणेशन थे। तमिल बॉक्स ऑफिस पर भी इस फिल्म ने 100 दिनों का box office run time complete किया। bava bavamaridi, जो कि इस फिल्म का कन्नड़ा वर्जन था, फिल्म के Hero थे शिवा राजकुमार और ये फिल्म भी कन्नड़ा बॉक्स ऑफिस पर एक म्यूजिकल हिट रही। सुमन सर की इसी फिल्म को हिंदी में सलमान खान के साथ बनाया गया। फिल्म थी साल उन्नीस सौ बानवे की बंधन। इस फिल्म में सलमान खान का जो रोल था वो एक्चुअल में सुमन सर ने ही निभाया था। इसके अलावा जैकी श्रॉफ वाले रोल को एक्चुअल वर्जन में प्रभास के अंकल कृष्णम राजू ने प्ले किया था। इसके अलावा सुमन सर की पर्सनैलिटी को ध्यान में रखते हुए इनको साल 2004 में Hollywood project death and toxic में भी कास्ट किया गया। साल 2009 में सुमन सर को एशियन फिल्म ऑनर का स्पेशल जूरी अवार्ड भी दिया गया। रजनीकांत सर के साथ आइकॉनिक Villain का रोल करने के बाद इन्होंने मलयालम की फिल्म सागर एलियास जैकी में भी मेन Villain का रोल निभाया, जहां फिल्म के लीड Hero थे मोहनलाल सर। अब आते हैं उस मुद्दे पर कि 80 के दशक का वो Hero जिसके घर के बाहर प्रोड्यूसर्स की लाइन लगी रहती थी, जिसका शेड्यूल इतना टाइट था कि पूरा पूरा साल इनके पास डेट्स ही नहीं होती थी, फिर कैसे एक झटके में इनका करियर अर्श से फर्श पर आ गया। कैसे तमिल और तेलुगु इंडस्ट्री का टॉल एंड हैंडसम एक्टर जो उस समय अपने करियर के पीक पर था, वो एक लीडिंग Hero से सीधा सपोर्टिंग एक्टर और Villain पर कैसे आ गया। आखिर कैसे एक कराटे स्पेशलिस्ट, एक्शन किंग और बेहतरीन रोमांटिक Hero का करियर एकदम से चौपट हो गया। उससे पहले डिस्क्लेमर ये है कि हम किसी के ऊपर किसी भी बात की पुष्टि नहीं करते। वीडियो में दी गई जानकारी कई ट्रस्टेड न्यूज़पेपर के आर्टिकल से ली गई है, इसलिए अपने स्वविवेक का भी इस्तेमाल करें। दरअसल 19 मई साल उन्नीस की रात सुमन सर सो रहे थे। रात में अचानक घंटी बजी और सुमन सर ने पाया कि दरवाजे के बाहर काफ़ी सारी पुलिस खड़ी है। पुलिस ने सुमन सर को ब्लू फिल्म बनाने के इल्ज़ाम में अरेस्ट कर लिया। उस समय सुमन सर अपने करियर के पीक पर थे। ऐसा होते ही तमिलनाडु और आंध्रा के सभी न्यूज़पेपर में इनकी खूब आलोचना हुई। इन्हें एंटी हीरो और रियल लाइफ Villain तक का खिताब दिया जाने लगा। सुमन उस समय काफ़ी बड़ी बड़ी फिल्मों की शूटिंग में व्यस्त थे। यहाँ गौर करिए, सुमन साल उन्नीस में 8 से 10 लाख की तगड़ी फीस चार्ज कर रहे थे। कुछ फिल्मों की शूटिंग चल रही थी और कुछ फिल्मों की शूटिंग शुरू होने वाली थी। 8 से 10 फिल्में एक झटके में ही सुमन से छिन गईं। कुछ फिल्में डब्बा बंद भी हो गईं। सुमन की इमेज इतनी खराब हो चुकी थी कि इनकी फिल्मों पर जिसने पैसा लगाया था सबने अपने हाथ खड़े कर दिए। सभी फिल्मों का बजट जोड़ने पर इस घटना से 7 से 10 करोड़ का घाटा हुआ था। ये मामला कुछ दिनों का नहीं बल्कि सालों का था। फिल्म प्रोड्यूसर्स ने अरेस्ट के अगले ही दिन इनसे मिलने की कोशिश करी, लेकिन किसी को भी मिलने नहीं दिया गया। उस समय सुमन पर एक साथ कई केसेस लगे। पहला, इन पर आरोप लगा कि ये एडल्ट फिल्मों की मेकिंग में इन्वॉल्व थे। यहाँ तीन लड़कियां निकलकर सामने आईं, लक्ष्मी, बीना और शीला। इन तीनों का कहना था कि उन्हें नशीली चीजें देकर फोर्सफुली इन फिल्मों में काम कराया गया। उनसे जबरदस्ती न्यूड फोटो शूट भी करवाया गया, जिसमें शीला नाम की लड़की का ये कहना था कि जब वे सुमन से अपनी फोटोज डिलीट करवा रही थीं तो सुमन ने उन्हें कार से बाहर फेंक दिया और गोली मारने की धमकी दी। इसी के चलते सुमन सर पर गुंडा एक्ट भी लगाया गया। इंडिया टुडे और टाइम्स ऑफ इंडिया जैसे ट्रस्टेड न्यूज़ पोर्टल से ये जानकारी ली गई है। जब 18 मई साल उन्नीस की देर रात सुमन को अरेस्ट किया गया तो इन पर इतनी धाराएं लगी कि इन्हें बेल मिलना बहुत मुश्किल था। अगले चार महीनों तक सुमन जेल में रहे। 80 के दशक का इस राइजिंग हीरो का करियर पूरी तरह से बिखर गया। इंडस्ट्री के बड़े बड़े एक्टर्स और प्रोड्यूसर किसी ने भी इनका साथ नहीं दिया। उस समय सुमन का बस यही कहना था कि वे इन तीनों लड़कियों को नहीं जानते और उन्हें फंसाया जा रहा है। भले ही इंडस्ट्री के बड़े एक्टर्स ने सुमन का सपोर्ट ना दिया हो, लेकिन कई एक्ट्रेस सुमन के सपोर्ट में आई, जिसमें एक्ट्रेस सुहासिनी और सुमलता का नाम शामिल है। इन्हीं सबके सपोर्ट से सुमन की मां ने दिग्गज लॉयर जी रामास्वामी को हायर किया। बिना कोर्ट का फैसला आए सुमन को एक डार्क सेल में बंद करके रखा गया, जहां पर बड़े बड़े क्रिमिनल्स, मर्डरर्स और रेपिस्ट को जगह दी जाती थी। उस समय करुणानिधि जैसे पॉलिटिशियन ने सुमन के साथ पुलिस ने जिस तरह का बर्ताव किया उसकी खूब आलोचना करी। उस समय सुमन की जिंदगी बद से बदतर हो चुकी थी। ये चार महीने किसी चार साल से कम नहीं थे। बाद में कोर्ट में कई बड़े बड़े लॉयर्स ने आर्गुमेंट किया, तब जाके चार महीनों के बाद सुमन को बेल मिली। यहाँ ये दलीलें दी गईं कि जिस दिन शीला के हिसाब से रात नौ बजे सुमन उनके साथ थे, उस दिन तो वे फिल्म की शूटिंग में व्यस्त थे। फिल्म के डायरेक्टर एल वी प्रसाद ने सामने आकर इस बात की पुष्टि करी कि उस दिन सुबह नौ बजे से फिल्म की शूटिंग स्टार्ट हुई थी। शूटिंग का टाइट शेड्यूल था और शूटिंग रात के साढ़े दस बजे तक चली थी। इसके बाद सुमन अपने राइटर सची मूर्ति को देखने के लिए प्राइवेट हॉस्पिटल में गए थे। इस बीच वे रात नौ बजे शीला से कैसे मिले? यहाँ लक्ष्मी नाम की लड़की का ये आरोप था कि 20 अप्रैल साल उन्नीस को सुमन ने उनके साथ रेप किया। यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि 14 मई तक वे किस इंतजार में बैठी रही। ऐसे बहुत सारे लूप्स निकलकर सामने आए और तब जाकर सुमन को बेल मिली। सुमन का कहना था कि ना ही वे उन तीनों लड़कियों को जानते हैं, ना ही उनका ब्लू फिल्म की मेकिंग में कोई इन्वॉल्वमेंट रहा। उनका दोस्त दिवाकर जरूर इन फिल्म मेकिंग में इन्वॉल्व था और एक शराब व्यापारी से रंजिश के चलते सुमन को बुरी तरह से फंसा दिया गया। अगर आप सोचते हैं कि मैं सिर्फ अच्छे व्यूज़ के लिए इस तरह की मनगढ़ंत कहानी बना रहा हूं तो आप YouTube पर जाकर एक बार ज़रूर सर्च करें। आपको काफ़ी सारे वीडियोस मिल जाएंगे जहां पर सुमन सर ने ओपनली इस बारे में बात किया है। कई इंटरव्यूज़ में सुमन सर ने बताया है कि उनके साथ क्या बीता। जब सुमन चार महीने जेल काटकर बाहर आए तो इन चार महीनों में बहुत कुछ बदल चुका था। बाद में सुमन को बेगुनाह भी साबित कर दिया गया, लेकिन इन सब के चक्कर में सुमन का अच्छा खासा करियर पूरी तरह से डूब गया। जब ये केस हुआ उस समय सुमन अपने करियर के सबसे पीक पर थे, लेकिन इसके बाद सब कुछ पूरी तरह से बदल चुका था। हालांकि काफ़ी सारे मेकर्स ने सामने आकर सुमन को काम दिया, लेकिन ऑडियंस की तरफ से वो रिस्पांस देखने को नहीं मिला। सिर्फ सुमन सर ही नहीं, बहुत सारे ऐसे आदमी भी हैं जो फॉल्स केसेस के चक्कर में अपनी पूरी जिंदगी बर्बाद कर चुके हैं। खैर, जब इनके करियर में उतार चढ़ाव आया तो साल उन्नीस सौ निन्यानवे में सुमन सर ने पॉलिटिक्स भी ज्वाइन कर लिया। इन्होंने तेलुगु देशम पार्टी को ज्वाइन किया। आगे चलकर साल 2004 में ये बीजेपी पार्टी से जुड़ गए। खैर, सुमन सर का असली नाम है suman talwar. इनका जन्म 28 अगस्त साल उन्नीस सौ उनसठ को मैंगलोर मैसूर में हुआ। ये एक तुलु स्पीकिंग फैमिली में जन्मे थे। इनके पिता का नाम था सुशील चंद्रा और इनकी मां का नाम है केसरी चंद्रा। इनके पिता आईओसी चेन्नई में काम करते थे, वहीं इनकी मां इथिराज वुमेन्स कॉलेज चेन्नई की प्रिंसिपल थी। सुमन की primary schooling Besant theosophical high school से शुरू हुई। आगे चलकर इन्होंने चेन्नई की कॉलेज से इंग्लिश लिटरेचर लेकर अपना बीए कंप्लीट किया। चूंकि इनकी मां प्रिंसिपल थी इसलिए ये पढ़ाई लिखाई में एवन थे। स्कूल के साथ साथ ये म्यूजिक भी सीखते थे। एच ए एस शास्त्री जी से इन्होंने संस्कृत भी सीखी थी। आज ये तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ा, अंग्रेजी, हिंदी और संस्कृत को पूरी तरह से फ्लुएंटली बोल सकते हैं। उस दौरान इनका एक फ्रेंड हुआ करता था भानु चंद्रन। वो फिल्मों में काम करना चाहता था। उन्हीं के साथ रहते रहते सुमन को भी फिल्मों में आने का मन बन गया। सुमन और भानुचंद्रन दोनों ही मार्शल आर्ट एक्सपर्ट थे। ये दोनों साथ साथ निकल पड़े अपना कैरियर बनाने को। दोस्तों, सुमन को सबसे पहली बार साल उन्नीस सौ उन्यासी की फिल्म नीचल कलाम में पुलिस ऑफिसर के रोल में देखा गया। इसके बाद ये एक दो फिल्मों में लीड हीरो के तौर पर नजर आए। साल 1980 में रजनीकांत सर के साथ दीवार मूवी का तमिल रीमेक बनाया जा रहा था। यहाँ पर अमिताभ बच्चन के रोल में रजनीकांत थे और शशि कपूर वाले रोल में सुमन सर को कास्ट किया गया। ये रजनीकांत सर के साथ नजर आए और इस फिल्म में इनको खूब नोटिस किया गया। इसके बाद ये कमल हसन की काडल मीगल और इलम इनबा मायम जैसी फिल्मों में नजर आए। इन फिल्मों में इन्हें नोटिस किया गया और अब इनके पास बतौर लीड हीरो कई फिल्में थी। सुमन जितनी भी तमिल की फिल्मों में बतौर लीड हीरो नजर आए उसमें से मैक्सिमम फिल्में बॉक्स ऑफिस पर अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रही थी। इसके बाद इनके फ्रेंड भानु चंदन ने जबरदस्ती इनको तेलुगु फिल्मों में काम करवाया। ये कई तेलुगु फिल्मों में नजर आए जहां इनको नोटी भारतन फिल्म में एक गाने से खूब सुर्खियां मिली। सुमन सर मानते हैं कि आज वे जिस भी मुकाम पर हैं उसमें इनके दोस्त भानु चंद्र का खूब योगदान रहा। इसके बाद तेलुगु बॉक्स ऑफिस पर इनकी मूवी सितारा, नायम, मीरा चेपले, इन सतावे और दूजा दोंगा जैसी फिल्में खूब चली। सुमन को इनके मार्शल आर्ट और एक्शन के चलते काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जाने लगा। इसी के साथ सुमन रोमांस में भी काफ़ी अच्छे थे। अब एक एक साल में ये सात से आठ फिल्मों में नजर आते। इस समय ये अपने करियर के पीक पर थे, तभी वो केस हुआ जिसकी मैंने आपको जानकारी दी। खैर, एक लंबे ठहराव के बाद सुमन को देर सवेर एक्सेप्टेंस मिल गई। साल उन्नीस सौ इक्यानवे तक सुमन पूरी तरह से इनोसेंट साबित हो चुके थे। इनकी फिल्म पंडिताल्लुडु खूब चली और बॉक्स ऑफिस पर सुपर हिट रही। ये वेंकटेश के साथ कोंडापल्ली राजा फिल्म में सपोर्टिंग एक्टर के तौर पर नजर आए और ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर सुपर हिट रही। इनकी मूवी bava bavamaridi ब्लॉकबस्टर रही और इस फिल्म के जरिए सुमन की गिनती फिर से तेलुगु इंडस्ट्री के लीडिंग हीरो के बीच होने लगी। लेकिन इसके बाद इनकी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रही थीं। खैर, अब ये लीडिंग हीरो के तौर पर ज्यादा सफल तो नहीं हो सके, लेकिन अब इनको कैरेक्टर और सपोर्टिंग एक्टर्स में पूरी तरह से एक्सेप्टेंस मिल चुका था। ये शिवाजी द बॉस फिल्म के जरिए निगेटिव रोल्स भी करने लगे और इन्होंने दर्जनों फिल्मों में निगेटिव रोल्स निभाया है। आज ये डोकड़ू, धामू, साहसम, डिक्टेटर और इरम्बू थराई जैसी पचासों फिल्मों में काम कर चुके हैं। बात करें इनके मैरिटल स्टेटस की तो इनकी वाइफ का नाम है शीर्षा। दोस्तों, इस शादी से इनको एक बेटी है जिसका नाम है प्रत्यूषा। तो दोस्तों, ये रहा सुमन सर पर हमारा एक डेडिकेटेड वीडियो। आपको सुमन सर कैसे लगते हैं आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। साथ ही साथ नेक्स्ट अब आप किस Villain के बारे में जानना चाहते हैं नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।